हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं गूथे हुए आटे से बहुत ही चटपटा सा नाश्ता। ये नाश्ता आपको बहुत पसंद आएँगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमारे घर कुछ गूथे हुए आटे बच गए थे, तो इसकी छोटी छोटी लोई बनानी है और इसका जो है पूड़िया बनाकर रेडी कर लेना है। एक लेना है आपको पेन, पेन जो है एकदम चिकना होना चाहिए और एक पूड़ी के साइड से ऐसे फोल्ड करेंगे और थोड़ा ऊपर की तरफ पानी लगा देंगे ताकि जो है पूड़िया चिपक जाए। फिर पेन को आराम से खींच कर निकाल लेंगे। ये देखिए हमने सारे रोल छोटे छोटे रोल बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब गर्म पानी में इसे जो है एक एक करके डाल देंगे। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने से क्या होता है, एक पे एक ये चिपकते नहीं है, ये अलग अलग रहते हैं। इसे ढककर चार से पाँच मिनट के लिए कुक कीजिए। उसके बाद ये चार से पाँच मिनट हो गए हैं, अच्छे से ये पककर तैयार हो गए हैं। हम जो है इसे बर्तन में एक निकाल लेते हैं और ठंडे होने के बाद इसको जो है कटिंग कर लेंगे। ये देखिए मैं एक रोल ली हूँ और छोटे छोटे पीसेस में, जैसे pasta होते हैं ना, वैसे छोटे छोटे पीसेस में आपको कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पे हमने कटिंग कर कर रेडी कर लिया है। अब चलते हैं इसका मसाला तैयार कर लें। तो सबसे पहले इसमें ऑयल डालेंगे, छोटी चम्मच से जीरा, छोटी चम्मच से राई, मिर्च लहसुन डालना है। मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। बारीक कटा हुआ एक प्याज डालना है, इसे हल्का सा रोस्ट कर लेना है। बारीक कटा हुआ दो टमाटर डालेंगे और टमाटर के ही साथ इसमें डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर का मसाला, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच गरम मसाला, मैगी मसाला है तो वो भी आप डाल सकते हैं या pasta मसाला है तो वो भी आप डाल सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। थोड़ा सा बॉयल किया हुआ मेरे पानी है तो हम पानी इसमें ऐड कर दे रहे हैं और दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे मसाले को पका लेंगे ताकि जो है अच्छे से मसाले पककर तैयार हो जाएं। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं, मसाले जो है अच्छे से बनकर तैयार हो गए हैं। फिर आपको डाल देना है ये सारे आटे की pasta. तो ये आटे के हमने सारे pasta ऐड कर दिया है और इसे जो है अच्छे से मिक्स कर देना है और एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे पका लेंगे। इसमें आपको डाल देना है थोड़ा सा टमाटो केचप, है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और इसे जो है अच्छे से मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद ये बनकर तैयार हो गए हैं। तो चलिए हम प्लेटिंग कर कर दिखाते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म आटे के पास्ते बनकर तैयार हो गए हैं। बाहर से आपको मैदा की pasta लाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर पे ही आटे की pasta बनाकर अपने बच्चों को खिला सकते हैं या खुद भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगती हैं और बहुत ज़्यादा चटपटी लगती हैं। तो ये एक बार ये नाश्तों को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हर रोज़ मेरे चैनल से आपको नए नए वीडियो मिलते रहेंगे। तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि ये आटे की pasta आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो का सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।